लीजिए सुनिए बंकिम चंद्र चटर्जी के लिखे उपन्यास, आनंद मठ के तीसरे खंड के नौवें परिच्छेद को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में। अंग्रेजों की तोपें धाएं धाएं करके गरज उठी। वो शब्द उस विशाल कानन को कंपाता हुआ गूंज उठा। नदी के किनारे किनारे चलकर वो धाएं धाएं शब्द दूरस्थ आकाश प्रांत से टकरा उठा। नदी के उस पार दूरस्थ कानन में प्रवेश कर वही ध्वनि फिर धाएं धाएं कर उठी। सत्यानंद ने कहा, तुम लोग जाकर देखो कि ये किसकी तोपें छूट रही हैं। ये सुन कई व्यक्ति घोड़े पर सवार हो अनुसंधान करने चले, पर ये जंगल से बाहर निकल कुछ ही दूर गए होंगे कि उन पर सावन की धारा की तरह गोले बरसने लगे। बस सब के सब घोड़े समेत वहीं ढेर हो गए। सत्यानंद ने दूर ही से ये दृश्य देखा। उन्होंने कहा, वृक्ष की ऊंची डाल पर चढ़कर देखना चाहिए कि क्या बात है। उनके कहने के पहले ही जीवानंद वृक्ष पर चढ़कर सवेरे की सूर्य किरणों का आनंद ले रहे थे। वे ऊपर ही से चिल्लाकर बोले, तोपें अंग्रेजों की हैं। सत्यानंद ने पूछा, ये सब पैदल हैं या घुड़सवार? जीवानंद, दोनों ही। सत्यानंद, कितने हैं? जीवानंद, मैं अनुमान नहीं कर सकता, अभी तक वे लोग धीरे धीरे जंगल की आड़ से निकलते ही जाते हैं। सत्यानंद, गोरे भी हैं या सब देशी ही सिपाही हैं? जीवानंद, गोरे भी हैं। तब सत्यानंद ने जीवानंद से कहा, अच्छा तुम नीचे उतरो। जीवानंद पेड़ से नीचे उतर पड़े। सत्यानंद ने कहा, इस समय दस हजार संतान यहां उपस्थित हैं। अब इनकी सहायता से तुम जो कुछ कर सको कर दिखाओ। आज के लिए मैंने तुम्हें ही सेनापति बनाया। जीवानंद हथियार बांधे लपक कर एक घोड़े पर सवार हो गए। उन्होंने एक बार आंखों के इशारे से नवीनानंद गोस्वामी से न जाने कौन सी बात कही। कोई इस इशारे को न समझ सका। नवीनानंद ने भी इशारे से ही उसका जवाब दिया, पर इस इशारे को भी कोई न समझ सका। केवल उन्हीं दोनों आदमियों ने अपने मन ही मन समझ लिया कि यही देखा देखी शायद अंतिम है, अब फिर इस जीवन में देखा देखी न होगी। नवीनानंद ने अपनी दाहिनी भुजा उठाए हुए सबसे कहा, भाइयों, बस अब इस समय केवल जय जगदीश हरे गाओ। फिर क्या था, एक साथ ही दस हजार संतान सुर में सुर मिलाए, नदी कानन और आकाश को प्रतिध्वनित करते, तोपों की आवाज को डुबाते हुए हजारों भुजाएं ऊपर उठाए गाने लगे, जय जगदीश हरे, मिलेच्छ निवह निधने कलयसी करवालम। इसी समय अंग्रेजों की तोपों से छूट छूट कर गोले उस जंगल में जमा हुए संतानों पर पड़ने लगे। किसी का सिर उड़ गया, किसी की बांह कट गई, किसी का कलेजा छिद गया। लोग धरती चूमने लगे, पर तो भी किसी ने गाना बंद नहीं किया।
सभी जय जगदीश हरि गाते रहे। गीत समाप्त होने पर सब के सब एक साथ ही चुप हो गए। वो घनघोर जंगल, वो नदी की रेत, वो अनंत निर्जन स्थान एक बार की निस्तब्ध हो गया। केवल वही तोपों की अत्यंत भयानक गर्जन और दूर से सुनाई पड़ने वाली गोरों के हथियारों की झंझनाहट और पैरों की आहट सुनाई देती थी। तब सत्यानंद ने उस गहरे सन्नाटे को तोड़ते हुए ऊंचे स्वर में कहा, जगत के स्वामी हरि ने तुम लोगों पर कृपा की। बोलो, तोपें कितनी दूर पर है? ऊपर से किसी ने कहा, इस जंगल के बहुत ही पास, एक छोटे से जंगल के उस पार। सत्यानंद ने पूछा, तुम कौन हो? ऊपर से जवाब मिला, मैं हूं नवीनानंद। तब सत्यानंद ने कहा, तुम लोग दस हजार संतान हो, तुम्हारी जय आज अवश्य होगी, बस जाओ, जाकर उनकी तोपें छीन लो। ये सुन सबके आगे घोड़े पर सवार जीवानंद ने कहा, चलो आओ। बस वे दसों हजार संतान कोई पैदल कोई घोड़े पर सवार हो जीवानंद के पीछे पीछे चले। पैदल चलने वालों के कंधों पर बंदूक, कमर में तलवार और हाथ में भाला था। जंगल से बाहर निकलते ही लगातार उन पर गोले बरसने लगे, जिससे वे छिन्न भिन्न होने लगे। अनेक संतान तो बिना लड़े भिड़े मारे गए। एक ने जीवानंद से कहा, जीवानंद, व्यर्थ इतने आदमियों की जान लेने से क्या लाभ है? जीवानंद ने घूम कर देखा कि भवानंद है। जीवानंद ने उत्तर दिया, तुम क्या करने को कहते हो? भवानंद ने कहा, जंगल के अंदर रहकर पेड़ों की ओट में से आप लोगों की प्राण रक्षा कर सकता हूं, मगर खुले मैदान में तोपों के मुख से बिना तोपों के ये संतान सेना एक खंड भी टिक नहीं सकेगी। हां, झाड़ियों की ओट लेकर हम देर तक युद्ध कर सकते हैं। जीवानंद ने कहा, तुम ठीक कहते हो, मगर प्रभु का आदेश है कि तोपें छीननी होगी, इसीलिए हम तोपें लेने जा रहे हैं। किसकी हिम्मत की तोपें छीन सके, लेकिन छीननी ही है तो तुम हट जाओ, मैं जा रहा हूं। ये नहीं हो सकता भवानंद, आज मेरे मरने का दिन है। नहीं, आज मेरे मरने का दिन है। मुझे प्रायश्चित करना होगा। तुम निष्पाप शरीर हो, तुम्हें प्रायश्चित करने की क्या जरूरत? मेरा चित्त कलुषित है, मुझे ही मरना होगा। तुम रहने दो, मुझे ही जाने दो। भवानंद, तुमने क्या पाप किया ये मैं नहीं जानता, मगर तुम्हारे रहने से संतानों का कार्योद्धार होगा, मुझे जाने दो। भवानंद कुछ देर तक नीरव रहकर बोला, मरने की जरूरत होगी तो मैं ही मरूंगा। जिस दिन मरने की जरूरत होगी उसी दिन मरूंगा। मरने के लिए भला हाय तोबा कैसी। ठीक है, तो जाओ। इसके बाद भवानंद सबके आगे हो गया। उस समय तोपों के गोलों से होने वाली अनवरत बारिश संतानों की सेना को खंड विखंड कर रही थी, उनको चीर रही थी, उल्टा पलटा रही थी। इसके अलावा शत्रु के बंदूक वाले सिपाहियों की अचूक निशानेबाजी से ढेर सारे संतानें धराशायी हो रही थीं। ऐसे समय भवानंद बोला, इस तरंग में आज संतानों को छलांग लगानी होगी। कौन कौन आगे बढ़ेगा भाई? इस समय सब मिलकर गाओ, वंदे मातरम।
एकाएक सारी संतान सेना एक साथ संवेद स्वर में निनाद कर उठी, वंदे मातरम। अभी आप सुन रहे थे बंकिम चंद्र चटर्जी के लिखे उपन्यास, आनंद मठ के तीसरे खंड के नौवें परिच्छेद को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।